बेद भाव अपने दिल से साफ कर सके दोस्तों से भूल हो तो माफ कर सके बुराई से बचे रहे सच का दम बरे दूसरों की जैसे पहले खुद को जै करे हमको मन की शक्ति देना मन बी जै करे दूसरों की जैसे पहले खुद को जै करे हमको मन की शक्ति देना मुश्किले पड़े तो हम पे इतना कर्म कर साथ दे तो धर्म का चले तो धर्म पड़ खुद बेहुसला रहे वदी से ना डरे दूसरों की जैसे पहले खुद को जै करे हमको मन की शक्ति देना मन बी जै करे दूसरों की जैसे पहले खुद को जै करे हमको मन की शक्ति देना पिर्म करेंप देना करेंप देना करेंप हुद दूसरों हेलो इंडिया मेरी आवाजी मेरी पहजान है में आपका स्वागत है जैसा कि अभी आप सबने हमारी प्रार्थना में सुना की दोस्तों से भूल हो तो माफ कर सके यहाँ पर दोस्तों का अर्थ सिर्फ दोस्त से ही हो ऐसा नहीं है मतलब वो कोई भी हो सकता है like कोई अपना या कोई पराया या कोई दुश्मन भी क्योंकि गल्तियां सिर्फ दोस्ते नहीं होती दग्वों तो किसी से भी हो सकती है अपनों से हो सकती है और परायों से भी हो सकती है किसी से भी हो सकती है और गल्तियां जो है न वो बहुत तरह की हो सकती है और गलती करने वाले भी विविन परकार के होते हैं लेकिन आपको पता है माफी जो है वो सिफ दो परकार की होती है अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है माफी तो माफी होती है तो हो जाएए तैयार क्योंकि आज का हमारी चर्चा का विशे है माफी और जैसा कि मै मैंने पहले बताया, कि माफी दो परकार की होती है, एक तो होता है कि हम किसी को माफ कर देते हैं, मतलब atवी, दूसरा होता है, दिल से माफ करना, इसलिए अब आप समझ गए होंगे कि, अच्छिली माफी दो परकार की होती है, अच्छा भोव मिहां पर ये कहना चाहेंगे कि जब हम किसी को ऐसी मतलब दिल से माफ नहीं करते हैं बलकि उपरी दौर बे माफ कर देते हैं तो होता क्या है कि जिसको हमने माफ किया है वो तो खोश हो जाता है कि चलो मैंने कोई गलती की थी तो मुझे माफी मिल गई लेकिन होता क्या है कि हम यह समझ नहीं पाते हैं कि अगर हम सामने वाले को दिल से माफ नहीं करेंगे तो वो हमारे लिए ही बहुत हमेशा ही मतलब एक अच्छी चीज नहीं होगी हमारे साथ ही हमारा मन हमेशा परेशान रहेगा अगर हम उसे कभी मिलते हैं तो हम अपसेट रहेंगे अंदर यंदर और उपर से मतलब ऐसे दिखाएंगे या कि उसे ऐसा ना लगे कि हमने उसे माफ नहीं किया है दूसरा ये है कि हम ये चीज़ नहीं समझ पाते हैं कि अगर हम किसी को दिल से माफ नहीं करते हैं तो हम अपना खुद का भी नुकसान करते हैं साथ में वो ऐसे कि हम मतलब अगर किसी चीज को मन में रखे रहेंगे बुरी भामना के साथ और खुद अपसेट होते रहेंगे तो एक चीज है जो निगेटिविटी जैसी चीज है जो मतलब कि हमारे आसपास हमेशा रहेगी उसके प्रती और वो चीजें जो है ना वो सही नहीं होती है वो खुद के लिए भी सही नहीं होती है कभी आपका मूर अच्छा नहीं होने देगी आपको कभी उतना इंजॉई नहीं करने देगी लाइफ में कि मतलब अगर किसी से भी आप अंदर-अंदर नाराज हैं और आप उपर से मतलब खुश दिख रहे हैं तो वो चीज खुद आपको ही परिशान करेगी और वो आपके लिए ही जादा परिशानी का कारण बनेगी जो कि आपको ऐसा नहीं करना है आपको अगर किसी को माफ करना है तो आप दिल से माफ करिए ताकि आप भी हैपी रहे है और जिसको आपने माफ किया है वो भी हैपी रहे तो हमें अपने आपको खुश करने के लिए हमेशा ये सोचना चाहिए कि हमें ठीक है अगर हम दे रहे हैं माफी तो हम दिल से माफी दें ताकि हम खुद भी खुश रहें और सामने वाला भी खुश रहें तो यह चीज है तो अभी हम मतलब यही चीज कहना चाहेंगे कि काफी चीजे ऐसी हमारी लाइफ में होती है जिसको हम समझ नहीं पाते हैं और हम खुद अपने अंदर चर्चरे से हो जाते हैं और बहुत ही अपसेट से रहते हैं और मतलब जितना एंजोइ हमको करना चाहिए कि कोई भी ओकेज्ड है या फैस्टिवल है कुछ भी है तो हम उतना इंजोइ नहीं कर पाते हैं तो यही बहुत सारी चीजें हैं, जिस पर छोटी-छोटी सी बाते हैं यह सब, जिस पर हम थोड़ा सागर ध्यान दे, तो शायद हम मतलब काफी खुद भी कुछ रह सकते हैं, और सामने वाले को भी खुश कर सकते हैं, और ऐसा महौल मतलब बन सकता है, जिसमें सब एक्जॉई करें, ऐसा नहीं है कि आप किसी एक खास परसन को लेके अपने मन में कुंठित रहें, और अपन मतलब की अंदरी अंदर आप परिशान होते रहें, जैसे की जैसे जहले सोती हैं, यह इस तरह की चीजे होती हैं, आप समझ नहीं पाते हैं, अपने आप कुल के सामने बोले भी नहीं पाते हैं, तो वो चीजे ना आपको खुद को जादा नुकसान पुचाएंगी तो इसलिए मतलब मेरी ये राय है कि अगर आप किसी को माफ करना है तो अगर आप दिल से माफ करेंगे तो आप अपने लिए भी एक तरह से अच्छा करेंगे और यही चीजे ये बहुत ही ऐसी चीजे हैं जिसको हम लोग अगर समझ जाएं तो काफी हमारी मतलब हमारी खुशीयों में काफी जो है इजाफा हो सकता है मदद मिल सकती है और यही चोटी-चोटी सी बाते हैं परिवार बगारा में फैमिली में गेट टुगेदर इस तरह की चीजों में तो मतलब यह जरूर होना चाहिए कि सब इकोल होना चाहिए जैसे वह एक लाइन है कि भेदभाव अपने दिल से साफ कर सके तो वही चीज है कि किसी से भी भूल हो तो हम माफ कर सके एक्चिली हमारी इस आज का जो यह डिबेट है या जो भी चर्चा का विशह है वो यही है तो आई होप कि आप लोग थोड़ा अन्रस्टैंड करेंगे इस बास से और जबी भी किसी को माफ करेंगे तो आप दिल से माफ करेंगे ताकि सामने बादा तो खुश होई जाए और वो दुबारा वो गलती भी ना करें यह भी एक्सपेक्टेशन होती है और दूसरा यह है कि आप भी खुश नहीं मतलब जो रियालेटी है कि आपको खुश होना जादा जरूरी है किसी को माफ करने के बाद तिल दिन बाई and थैंक यू सो मच पर लिसनिंग तो मी बाबाई